Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं एंड उस अपडेट की जितनी भी इंफॉर्मेशन है आपके साथ कंप्लीट में डिस्कस करूंगा। तो फाइनली एमएससी नर्सिंग का जो एप्लीकेशन फॉर्म है पीजीआई चंडीगढ़ का वो यहाँ पर रिलीज हो चुका है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो एम्स का भी आपको पता है जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्म अभी कंटिन्यू है एंड अगर आपको एम्स एमएससी नर्सिंग के लिए रजिस्टर करना है तो 26 अप्रैल उसकी लास्ट डेट है। एंड जो भी कैंडिडेट्स एमएससी नर्सिंग करना चाहते हैं तो उनके लिए एक और अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आ चुकी है जो कि पीजीआई चंडीगढ़ की है। ठीक है, तो पीजीआई चंडीगढ़ भी इंडिया का एक टॉप रैंक्ड इंस्टीट्यूट है मेडिकल फील्ड के लिए। तो अगर आप एमएससी नर्सिंग यहाँ से करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो एमएससी नर्सिंग कोर्स के लिए लाइक क्या क्या रिक्वायरमेंट आपकी रहेगी, एलिजिबिलिटी वगैरह क्या रहेगी, एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग कब तक फिल कर सकते हो, टोटल नंबर ऑफ सीट्स क्या रहेंगी, एंट्रेंस एग्जाम की फीस कितनी होगी, एग्जाम आपका कब होगा, सिलेबस क्या पूछा जाएगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, एज लिमिट क्या रहेगी, क्या यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस चाहिए होगा या नहीं चाहिए होगा अप्लाई करने के लिए, और फीस स्ट्रक्चर इसका जो है, कोर्स की फीस कितनी रहेगी आपकी दो साल की, ये सारी चीजें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो आप सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखना। बाकी पीजीआई चंडीगढ़ जो है वो आपका बीएससी नर्सिंग भी करवाता है, पोस्ट बेसिक नर्सिंग भी करवाता है, तो उसके एप्लीकेशन फॉर्म अभी नहीं आए हैं, तो जो भी यूजी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन कैंडिडेट्स को अभी थोड़ा और वेट करना होगा। तो जब उसके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे मैं आपको जरूर अपडेट कर दूंगा। चैनल पर अगर आप नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। ठीक है, तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस वेबसाइट पे जाकर फिल करना होगा ये सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा। एंड अगर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मेरे थ्रू फिल करवाना है तो आप मेरे को टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। एंड अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म पीजीआई चंडीगढ़ के लिए मेरे से अप्लाई करवाना चाहते हो तो उसके जो चार्जेस हैं रुपीज नाइनटी नाइन रहेंगे एंड उसमें जो है मैं आपको पूरा एप्लीकेशन फॉर्म आपका कंप्लीट करके दूंगा। ठीक है, एंड बाकी अगर एमएससी नर्सिंग के लिए और अपॉर्चुनिटीज आप ढूंढ रहे हो तो एम्स का एमएससी नर्सिंग का एप्लीकेशन फॉर्म भी अभी चल रहा है, 26 अप्रैल उसकी लास्ट डेट है। तो अगर आपका मन है एमएससी नर्सिंग करने का तो वहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हो। और वहां पर सबसे अच्छी बात यह भी रहती है कि जिन्होंने बीएससी नर्सिंग अभी कंप्लीट किया है या अगर वो उनका लास्ट ईयर अभी चल रहा है, 2024 में उनका लास्ट ईयर कंप्लीट हो जाएगा, तो वो कैंडिडेट्स भी वहां पर एलिजिबल रहते हैं, क्योंकि वहां पर बीएससी नर्सिंग के बाद कोई भी एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं मांगी जाती है एमएससी नर्सिंग करने के लिए, और सीट्स का नंबर भी काफी ज्यादा है। तो एम्स से अच्छी अपॉर्चुनिटी कोई और हो नहीं सकती। बाकी दूसरी अपॉर्चुनिटी कैंडिडेट्स के लिए पीजीआई चंडीगढ़ की जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हो स्क्रीन पर प्रोस्पेक्टस है ये एमएससी नर्सिंग का जुलाई 2024 सेशन के लिए फॉर बैच 2024-26। ठीक है, तो national institute of nursing education 9 के नाम से कॉलेज है। मतलब क्या है कि जो पीजीआई चंडीगढ़ पूरा आपका यूनिवर्सिटी जो इंस्टीट्यूट है उसके अंदर जो नर्सिंग का इंस्टीट्यूट है उसे हम 9 के नाम से जानते हैं, national institute of nursing education. Post graduate institute of Medical Education Research यानी कि पीजीआई एमईआर चंडीगढ़, ठीक है। और मैं यहाँ पर बता दूं कि देखो यहाँ पर सभी कैंडिडेट्स इंडियंस जो हैं वो एलिजिबल कर सक, एलिजिबल हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपके पास चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी का कोई परमानेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसके बाद ही आप यहाँ अप्लाई कर सकोगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, आप इंडिया के किसी भी रीजन से, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आपका डोमिसाइल किसी भी स्टेट का हो, सारे कैंडिडेट्स यहाँ पर एमएससी नर्सिंग के लिए एलिजिबल रहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एमएससी एमएससी नर्सिंग का जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 16 अप्रैल 2024 को स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट इन्होंने pgimer.edu.in ये वेबसाइट इन्होंने दे रखी है, इस पर जाके आप जो है इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं एंड एप्लीकेशन फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो 6 मई 2024 यहाँ पर रहने वाली है। करेक्शन अगर किसी को करना होगा, अगर किसी के फॉर्म में कुछ भी मिस्टेक हो जाती है तो 10 मई को आप कर सकते हो। और जो इसका सीबीटी एग्जाम होगा वो ट्वेंटी मई को यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। और एक्सपेक्टेड डेट जो डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट की इन्होंने दी है वो थर्ड जून दी है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह का जो प्रोसेस है वो ट्वेंटी जून के आसपास आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी आपकी जो है आ, मतलब शेड्यूल हो गया पूरा, ठीक है, कि किस तरीके से रहेगा। अब एप्लीकेशन फॉर्म की अगर फीस की बात करें तो एससी और एसटी कैंडिडेट्स जो भी हैं उनकी फीस जो है twelve hundred rupees plus transaction charges हैं, जो कि पेमेंट गेटवे के चार्जेस चार्जेस होते हैं दस पंद्रह बीस रुपए, ठीक है। और अदर कैटेगरीज के लिए जो है fifteen hundred rupees plus transaction charges हैं। और पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई भी यहाँ पर फी उनको पे नहीं करनी, वो एग्जेम्प्टेड है, ठीक है। और उसके बाद जो है सिक्स मई तक आप अप्लाई कर सकते हो, ऑनलाइन ही आपको पेमेंट करनी होगी, ठीक है। यूपीआई वगैरह यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, आप डेबिट क्रेडिट या नेट बैंकिंग के थ्रू अपना पेमेंट कर सकते हो। तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी थी। अब थोड़ा सा आगे हम चलते हैं, ठीक है। तो बाकी इनके ये हेल्प डेस्क नंबर वगैरह दिए हुए हैं, अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप इनसे भी कंफर्म कर सकते हो। एंड इसके बाद जो है यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले आपके जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स की हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर जो आपकी दी गई है वो है थर्टी वन, ठीक है। अब थर्टी वन से इन्होंने क्या करा है, इन्होंने पूरा सीट मैट्रिक्स यहाँ पर आपको क्लासीफाई करके दिया हुआ है। तो पीजीआई स्टाफ के लिए, यानी कि जो पीजीआई में ऑलरेडी वर्किंग स्टाफ हैं, जैसे कि जो भी स्टाफ नर्स वगैरह वहां पर काम कर रहे हैं, अगर उनको एमएससी नर्सिंग करना है तो उनको भी अपॉर्चुनिटी दी जाती है। तो PGI Chandigarh के जो स्टाफ हैं या एम्प्लॉयज हैं उनके लिए यहाँ पर सिक्स सीट्स को रिजर्व रखा गया है, जिसमें से जनरल की तीन है, एससी की वन है एंड ओबीसी की दो सीटें हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे कि भाई एसटी की तो कोई सीट नहीं दिख रही, ईडब्ल्यूएस की तो कोई सीट नहीं दिख रही, तो भाई उन लोगों के लिए जनरल की सीट होती है, ठीक है। मतलब जनरल की सीट के लिए वो एलिजिबल है, ठीक है। तो जिसकी भी सीट यहाँ पर मेंशन नहीं है वो जनरल सीट के लिए फाइट कर सकते हैं। उसके बाद बात करें यहाँ पर जनरल सीट्स के लिए तो 12 सीटें हैं, यानी कि ऑल इंडिया से जो कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो वो 12 सीट्स के लिए जनरल कोटा से फाइट कर सकते हैं। एससी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो फोर सीट्स यहाँ पर आपके लिए हैं। एसटी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो टू सीट्स आपके लिए यहाँ पर हैं। ओबीसी से अगर आप बिलोंग करते हो तो सेवन सीट्स आपके लिए यहाँ रिजर्व रखी गई हैं। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स अगर ऑल इंडिया से कोई भी है तो उनके लिए दो सीट यहाँ पर रिजर्व रखी गई है, ठीक है।
अब देखो मैं यहाँ पर आपको एक चीज बता दूं कि यहाँ पर ओबीसी अगर आप हो, ओबीसी कैंडिडेट हो, बाकी ईडब्ल्यूएस के तो देखो यहाँ पर कोई सीट यहाँ पर मेंशन नहीं करी है, तो ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन बेनिफिट जो यहाँ पर किसी को भी नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ओबीसी कैंडिडेट इस चीज का ध्यान रखें कि अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हो और ओबीसी कोटा से अप्लाई करना चाहते हो तो आपका जो ओबीसी का सर्टिफिकेट है वो आपका सेंट्रल फॉर्मेट में होना चाहिए, यानी कि आपकी, आपका सेंट्रल फॉर्मेट का सर्टिफिकेट तभी बनेगा जब आपकी जो कास्ट है ओबीसी के अंदर वो ओबीसी की सेंट्रल लिस्ट में आ रही होगी, ठीक है। तो ये जो है आपका मतलब आपको इस चीज के लिए ध्यान देना होगा, अगर आप ओबीसी से अप्लाई कर रहे हो तो आपको ये चीज ध्यान रखनी कि आपका जो सर्टिफिकेट बना है कैटेगरी सर्टिफिकेट ओबीसी का वो आपका सेंट्रल लेवल का होना चाहिए। बाकी एससी एसटी के लिए कोई भी ऐसी कंडीशन नहीं है, ठीक है। और उसके बाद आगे चलते हैं, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन मैंने बताई दिया। अब इन्होंने ब्रांच वाइज दे रखा है कि भाई जो आपके अलग अलग फील्ड्स हैं, ठीक है। तो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में आप देख सकते हो अदर्स के लिए छह सीटें हैं और मेंटल हेल्थ में आप जो दो सीटें हैं, चाइल्ड हेल्थ या पीडियाट्रिक नर्सिंग में जो चार सीटें आपकी रखी गई हैं, ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनेकोलॉजी नर्सिंग में आपकी चार सीटें रखी गई हैं, ठीक है। और उसके बाद है आपका मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, और उसमें अलग अलग सब स्पेशलिस्ट, सब स्पेशलिस्ट दी हैं आपको, और इसमें जो नाइन सीट्स आपके यहाँ पर नाइन और टू मतलब इलेवन सीट्स यहाँ पर रखी गई हैं। तो ये इन्होंने क्या करा है, ब्रांच वाइज इन्होंने क्लासिफिकेशन आपको करके दे दिया कि किस तरीके से सीट्स यहाँ पर रखी गई हैं, ठीक है। और उसके बाद है आप जो ये मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग है इसमें से कोई भी सब स्पेशलिटी आप जो है यहाँ पर चूज कर सकते हो, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एडमिशन की रिक्वायरमेंट लिखी है कि क्या रिक्वायरमेंट है, क्या एलिजिबिलिटी है। तो पहला है कि कैंडिडेट्स ने अपना जो है बीएससी नर्सिंग चार साल का कंप्लीट किया हो, या फिर जो जीएनएम वाले कैंडिडेट हैं उन्होंने पोस्ट बेसिक नर्सिंग अपना कंप्लीट कर रखा हो किसी भी इंस्टीट्यूट से, और उसमें आपके कम से कम मिनिमम जो है फिफ्टी फाइव परसेंट ग्रेजुएशन में होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद इन्होंने लिखा है कि भाई वन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए after registration as registered nurse and registered midwife by six May twenty twenty four. तो देखो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि एम्स में तो देखो कोई भी यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम नहीं होती। एम्स में अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हो, बीएससी नर्सिंग आपका लास्ट ईयर चल रहा है या जस्ट अभी खत्म हुआ है तो भी आप वहां पर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ आपको कम, यहाँ पर आपको कम से कम एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस दिखाना होगा, ठीक है। और इन्होंने एक चीज ये भी मेंशन करी कि जो वर्किंग एक्सपीरियंस है ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद होगा काउंट, यानी कि जब आप नर्सिंग कंप्लीट कर लेते हो, नर्सिंग कंप्लीट करने के बाद तीन से चार महीने का टाइम लग जाता है आपको R N R M number मिलने के लिए, रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के लिए। उसके बाद जो है आप क्या कर सकते हो, उसके बाद अगर आपने एक साल का एक्सपीरियंस लिया है कम से कम, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रह पाओगे। और वो एक्सपीरियंस की जो डेट यहाँ पर लास्ट डेट जो काउंट की जाएगी वो सिक्स मई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक की जाएगी। तो कहने का मतलब यह है कि छह मई दो हजार चौबीस से पहले जो है आपने कम से कम एक साल का वर्क एक्सपीरियंस लिया हो, और वो भी कब, जब आपको अपना R N R M number मिल चुका होगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि सिक्स मई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से आपने अगर स्टार्ट किया होगा अपना वर्क एक्सपीरियंस लेना, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद, तो आप यहां पर अप्लाई कर पाओगे, ठीक है।
इस मतलब कम से कम सिक्स मई 2023 एलिजिबिलिटी है। उससे पहले भी अगर आपने स्टार्ट कर दिया था एक्सपीरियंस लेना तब भी आप एलिजिबल यहाँ पर हो जाओगे। तो ये आपकी जो है मेन यहाँ पर रिक्वायरमेंट इन्होंने दी है। और R N R N number तो आपके पास होना चाहिए, जब अगर आपके पास वर्क, वर्क एक्सपीरियंस है तो R N R N number तो आपके पास हो गए, ठीक है। तो, तो आपके लिए मतलब ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इसलिए भी है क्योंकि भाई देखो यहाँ पर क्या है, जिन्होंने वन ईयर का एक्सपीरियंस ले लिया वही कैंडिडेट्स एलिजिबल है, तो थोड़ा सा कंपटीशन यहाँ पर कम हो जाएगा क्योंकि फ्रेशर कैंडिडेट्स यहाँ पर जो है अप्लाई नहीं कर पाएंगे जिस तरीके से एम्स में कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए ये जो अपॉर्चुनिटी है वो नहीं है, ओके। और उसके बाद ये फॉरेन नेशनल वगैरह के दिए हैं, इन सर्विस के लिए दिए हैं, तो ये तो उनको पता ही होगा जो इन सर्विस ऑलरेडी है। और उसके बाद जो है यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि भाई जो आउटसाइड कैंडिडेट हैं जो अभी भी वर्क एक्सपीरियंस ले रहे हैं किसी हॉस्पिटल वगैरह में, तो उनको एनओसी भी इशू करवानी पड़ेगी और आपको अपने फॉर्म में अपलोड करनी होगी, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्म में अपलोड मतलब फॉर्म आपको फिल करना है तो उसके लिए आपको अपने एम्प्लॉयर से जिस भी हॉस्पिटल में आप काम कर रहे हो वहां से आपको एनओसी जो है वो यहाँ पर लेनी होगी, ठीक है। और बाकी रिजर्वेशन ऑफ सीट्स वगैरह ये तो मैंने आपको बता दिया, टोटल सीट्स वगैरह कितनी है। और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, ट्वेंटी थर्ड मई को आपका टेस्ट होना है। टेस्ट जो है वो आपका डेढ़ घंटे का रहेगा, वन पॉइंट फाइव आवर्स एंड मतलब नाइन्टी मिनट्स का, ठीक है। और ये जो एग्जाम होगा वो एक ही शिफ्ट में कंडक्ट करवाया जाएगा और जो कि ट्वेंटी थर्ड मई को होगा सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक, ठीक है। अब एग्जामिनेशन सेंटर्स इसके कहाँ पर होंगे इसके बारे में आपको थोड़ा सा डाउट आ रहा होगा, ठीक है, तो वो भी बता देता हूं मैं। तो एग्जामिनेशन सेंटर देखो इन्होंने कहाँ कहाँ रखे हैं, एक तो चंडीगढ़ हो गया, ठीक है, और फिर दिल्ली एनसीआर में भी है, अंबाला में है, अमृतसर में है, भटिंडा में है, देहरादून में है, कांगड़ा में है, शिमला में है, ठीक है। तो इन्होंने जो है चंडीगढ़ रखा है और दिल्ली स्टेट रखा है अपना, और उसके बाद जो है पंजाब में सेंटर रखे हुए हैं और उत्तराखंड में रखे हुए हैं और हिमाचल में रखे हैं। तो ये कुछ सेंटर हैं। अब देखो इन्होंने एक चीज ऊपर लिखी है कि list of cities where examination is likely to be held. एक चीज इन्होंने ये बहुत इंपॉर्टेंट लिखी है, इसको समझना होगा कि भाई लाइकली टू बी हेल्ड का मतलब है कि जरूरी नहीं है कि जितने सेंटर यहाँ पर इन्होंने बताए हैं वहां पर सारे के सारे जगह पर आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। आपसे तीन या चार प्रेफरेंसेस यहाँ पर मांगे जाएंगे, उन्हीं तीन या चार प्रेफरेंसेस में से आपको एग्जाम सेंटर अलॉट होगा। हो सकता है पहला वाला भी हो जाए, हो सकता है आखिरी वाला हो जाए, यानी कि चौथे नंबर पर जो आपने रखा है या तीसरे नंबर पर रखा है हो सकता है वो हो जाए। मान लो कि अमृतसर जिन्होंने सेंटर सेलेक्ट किया है वो कैंडिडेट इतने ज्यादा है ही नहीं कि वहां पर एक सेंटर ओपन करने की जरूरत पड़े इनको एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए, तो अमृतसर को ये ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। तो मे भी हो सकता है आपको अंबाला मिल जाए, इसलिए आपसे दो या तीन या चार प्रेफरेंसेस यहाँ पर फिल करवाए जाएंगे, तो एग्जाम सिटी उनमें से कहीं पर भी आपको मिल सकता है, ठीक है। तो इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। अब इसके बाद जो है यहाँ पर और इंफॉर्मेशन और जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर देख लेते हैं। Type of paper, exam pattern कैसा रहेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आपके हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, एमसीक्यू टाइप रहेंगे, एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस होंगे और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी होगी। 0.25 मार्क्स की यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि एक क्वेश्चन अगर आप सही करते तो आपको वन मार्क्स दिया जाएगा, अगर आप गलत करोगे तो 0.25 और अगर आप छोड़ दोगे क्वेश्चन को तो जीरो मार्क्स होंगे उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, ठीक है।
और टोटल टाइम कितना है, नाइनटी, नाइनटी मिनट्स का। तो 90 मिनट्स में आपको 100 क्वेश्चंस यहाँ पर करने होंगे। और सब्जेक्ट यहाँ पर इन्होंने दिया है, सिलेबस क्या क्या पूछा जाएगा। मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग के 15 क्वेश्चन होंगे, 15 मार्क्स के। Community health nursing, obstetric and gynaecological nursing, child health nursing और mental health, mental health nursing, इन सभी के 15 क्वेश्चंस होंगे। उसके बाद nursing foundation and nursing research, इसके 20 क्वेश्चन होंगे एंड जीके के 5 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो जीके ना भी पढ़े तो कोई फर्क नहीं पड़ता, 95 मार्क्स जो है वो आपके सिलेबस से ही पूछे जाएंगे। तो अगर आप उसी को कर लेते हो बहुत अच्छे से एंड 60-70 के आसपास अगर आप स्कोर ले आते हो तो मे बी आपके चांसेस यहाँ पर सिलेक्शन के हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये शेड्यूल मैंने आपको ऑलरेडी बताई दिया, ठीक है, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई दी, तो इसको अलग से बताने की फिर जरूरत नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन भी लिखा हुआ है कि जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको कम से कम फिफ्टियथ परसेंटाइल स्कोर लेके आना होगा। अब देखो फिफ्टियथ परसेंटाइल और फिफ्टी परसेंटेज ये दोनों चीजें अलग अलग होती हैं, ठीक है। तो फिफ्टियथ परसेंटाइल अगर आप स्कोर लिया होगे, फिफ्टियथ परसेंटाइल आपका जो 10 नंबर पे भी बन सकता है, 15 नंबर पे भी बन सकता है 100 में से, और 20 नंबर पे भी बन सकता है, कितने भी नंबर पे फिफ्टियथ परसेंटाइल बन सकता है, ठीक है। तो वो मैटर नहीं करता। मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि 50 परसेंटेज यानी कि 100 में से 50 नंबर लाने हैं तो आप क्वालिफाई करोगे। इसका मतलब ये है कि फिफ्टियथ परसेंटेज अगर आप जनरल कैटेगरी से ले आते हो या फिर अगर आप एससी एसटी ओबीसी या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो और फोर्टी फिफ्थ परसेंटाइल तक स्कोर अगर आप ले आते हो तो आप काउंसलिंग प्रोसेस के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है। काउंसलिंग प्रोसेस के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे। उसके बाद काउंसलिंग के अकॉर्डिंग जिस तरीके से भी आपको सीट अलॉट होनी होगी वैसे हो जाएगी। अगर आपकी मेरिट अच्छी होगी, मार्क्स अच्छे होंगे तो आपको यहाँ पर सीट मिल जाएगी, ठीक है। और बाकी एडमिशन वगैरह के लिए इन्होंने आगे की इन्फॉर्मेशन लिखी है कि भाई आपको जो है डिमांड ड्राफ्ट वगैरह के फॉर्म में जो है आपको पेमेंट यहाँ पर करनी होगी अपनी फीस की, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं तो फीस तो देखो काफी कम है यहाँ पर। आ, फीस यहाँ पर आपको पर एनम की दी हुई है, ठीक है। ट्यूशन फीस आप देख सकते हो साढ़े तीन सौ रुपए, लाइब्रेरी फीस पचास रुपए, टोटल चार सौ हो गया। फिर लैब फीस है नौ सौ रुपए, कितना हो गया तेरह सौ, और गेम्स फी तीस रुपए, और उसके बाद जो है अमेलगमेटेड फंड हो गया, ये आपका सात सौ बीस रुपए, ठीक है। तो साढ़े तीन सौ, चार सौ और तेरह सौ, तेरह सौ तीस, ठीक है, और तेरह सौ पचास, और उसके बाद दो हजार पचास, मतलब सात सौ और मिला दो तो दो हजार पचास रुपए ये हो गए। उसके बाद जो बाकी फीस आपको पे करनी हुई तो देखो दो हजार पचास रुपए तो ये साल की फीस हो गई आपके अलग अलग दोनों साल के, यानी कि फर्स्ट ईयर में आपको दो हजार पचास करने होंगे, सेकंड ईयर में भी दो हजार पचास करने होंगे। उसके अलावा एडमिशन के टाइम पे आपको five hundred rupees registration fees आपको पे करनी होगी और रिफंडेबल सिक्योरिटी मनी आपको दस हजार रुपए का पे करना होगा और माइग्रेशन फीस जो है सौ रुपए की पे करनी होगी, ठीक है। तो पांच सौ और छह सौ, छह सौ रुपए का एक्स्ट्रा खर्चा है जो आपको एडमिशन के टाइम पे देना होगा। ये दस हजार रुपए जो सिक्योरिटी फीस है ये आपकी ऐसी की ऐसी संभाल के रखी जाएगी। सिक्योरिटी फीस इसलिए ली जाती है ताकि अगर आप कॉलेज का कोई भी नुकसान करते हो तो उसकी भरपाई करने के लिए इस वाले पैसे का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर आप कोई भी नुकसान नहीं करते कॉलेज का तो उस केस में आपको ये दस हजार रुपए दो साल कोर्स कंप्लीट होने के बाद आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे, ठीक है।
तो दो हजार रुपए आपकी साल की फीस हो गई, दो हजार पचास रुपए मैंने आपको बता दिया, और बाकी छह सौ रुपए आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे स्टार्टिंग में, और बाकी दस हजार रुपए सिक्योरिटी मनी देना पड़ेगा। तो कुल मिला के दो हजार, दो हजार, दो हजार कितना हो गया, चार हजार, चार हजार और छह सौ कितना हो गया, चार हजार छह सौ। तो चार हजार छह सौ रुपए का आपका टोटल खर्चा है दो साल के पूरे कोर्स का। बाकी यहाँ पर हॉस्टल वगैरह जो है वो आपका अलग होगा, ठीक है। बाकी पेनाल्टी वगैरह इन्होंने लिखी है फिफ्टी थाउजेंड की, अगर आप कोर्स बीच में छोड़ते हो तो उस केस में आपको फिफ्टी थाउजेंड की पेनाल्टी यहाँ पर पे करनी होगी, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पर आ, मतलब देख लेता हूँ मैं, अगर उसका मतलब हॉस्टल तो देखो शायद हो गई यहाँ पर, ठीक है, हॉस्टल शायद नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लिखा है कि no hostel facility is presently available for MSc nursing candidate. Students coming from studies from out of station या outside Chandigarh needs to make their arrangement of stay at their own. तो देखो हॉस्टल की फैसिलिटी नहीं है, रहने का खाने का ये आपको खुद से अरेंजमेंट करना होगा। पढ़ाई का खर्चा आपका मात्र जो है आ, मतलब कितना चार हजार छह सौ रुपए रहेगा दो साल का। बाकी रहने खाने का आपको खुद से अरेंजमेंट करना होगा। तो ये आपकी जो है सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दी है। आई होप सारी चीजें आपको अच्छे से समझ आ गई होंगी। बाकी ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको तब आ, करने होंगे, डॉक्यूमेंट्स ये आपको आ, कब के लिए दिए हैं, ये आपको काउंसलिंग प्रोसेस के लिए दिए हैं, ठीक है। तो ये जो है मतलब अच्छा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिए दिए। तो एप्लीकेशन फॉर्म जब आप फिल करोगे तो आपको ये ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। एक तो डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट हो गया, मतलब टेंथ का सर्टिफिकेट हो गया, ट्वेल्थ का हो गया, और उसके बाद बीएससी नर्सिंग का सर्टिफिकेट वगैरह हो गया, डिग्री सर्टिफिकेट हो गया, आर एन आर एम का नंबर जो है उसका जो सर्टिफिकेट होता है वो हो गया, और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आपका एप्लीकेबल है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे, ठीक है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन थी, आई होप सारी चीजें आपको अच्छे से क्लियर हो गई हैं, ठीक है। और अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाना चाहते हो, चाहे एम्स का हो या फिर इसका हो, तो आप मेरे को जो है डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हो टेलीग्राम पे। टेलीग्राम आईडी इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने ऑलरेडी बता दी थी, स्क्रीन पर आपको दी थी, तो उस पर आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और ये वीडियो प्लीज जरूर लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हो, और अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.